राम राम भाई सारा ने। भाई इस वीडियो में बताऊंगा मैं कि जो अभी मुख्यमंत्री ने घोषणा करी थी कि जो विधुर हैं उनकी पेंशन लगेगी, सत्ताईस सौ पचास रुपये मिलेंगे, और जो अनमैरिड है महिला या पुरुष है उनकी भी पेंशन लगेगी, उन्हें भी सताईस सौ पचास मिलेंगे। वह घोषणा करी थी भाई मुख्यमंत्री ने। तो भाई तो खुशखबरी है, तो भाई उस पेंशन की मंजूरी मिल गई है मंत्रिमंडल द्वारा। उसकी न्यूज भी आई भाई अखबार में, तो न्यूज़पेपर में भी आपने दिखा देता हूं कि उसकी के किस तरह से न्यूज आई है वह। तो भाई देख लो किस तरह से न्यूज आई है वह। तो भाई देखो यह न्यूज है, विधुर व्यक्तियों और अविवाहित पुरुषों व महिलाओं की पेंशन को मंत्रिमंडल की मंजूरी। आठ जुलाई की न्यूज है भाई, कल की, या यानी कि आज के न्यूज़पेपर में आई समझ लो। मंत्रिमंडल की बैठक में विधुर व्यक्तियों और अविवाहित पुरुषों व महिलाओं को पेंशन उपलब्ध करवाने की मंजूरी प्रदान की है। मुख्यमंत्री ने गत छह जुलाई को ही इस संबंध में घोषणा की थी भाई, जिसे मात्र चौबीस घंटे के भीतर ही मंत्रिमंडल की बैठक में मंजूरी दे दी गई। योजना के तहत पैंतालीस से साठ वर्ष के जो अविवाहित पुरुष और महिलाएं हैं उनको भी सत्ताईस सौ पचास रुपये महीने में पेंशन प्रदान की जाएगी। और जिनकी जो परिवार की वार्षिक इनकम है, आय है, एक लाख अस्सी हजार रुपए से कम होनी चाहिए भाई, फैमिली आईडी में वेरीफाई। जो अविवाहित हैं पैंतालीस से साठ वाले, इनकम एक लाख अस्सी हजार ऊपर नहीं होनी चाहिए भाई। इसके अलावा जो विधुर हैं जिनकी आयु चालीस वर्ष हो गई है और उनकी आय वार्षिक आय तीन लाख रुपए से कम है, वे भी सत्ताईस सौ पचास रुपये मासिक वित्तीय सहायता लेने के पात्र होंगे। यह योजना एक जुलाई दो हजार तेईस से लागू कर दी गई है, यानी कि जो भी एक जुलाई गई है वो अड़े लागू हो जाएगी भैया। योजना के तहत वित्तीय सहायता साठ वर्ष तक दी जाएगी भाई। उसके बाद सभी पात्र जो व्यक्ति हो जाएंगे उनको बुढ़ापा पेंशन में बदल दिया जाएगा। फिर साठ साल होंगे सारी पेंशन बुढ़ापे पेंशन में बदल दी जाएंगी। ठीक है भाई, तो मंत्रिमंडल द्वारा मंजूरी मिल गई है इन दोनों पेंशना की, बड़ी बात है भाई। तो आज की वीडियो में आप लोगों का यह बताना था कि पेंशन चालू हो गई भाई एक जुलाई तक, फैमिली आईडी के डाटा उठावेंगे और वहां तक शायद ऑटोमेटिक चलेगी नहीं चलेगी वो ये भी सिस्टम का बेरा नहीं लग गया भाई। अगर इन दोनों डाटा है तो फिर इन्हें ऑटोमेटिक चला देनी चाहिए फैमिली आईडी के हिसाब से, और उनके खाते में पीछे आ जाने चाहिए भाई। अगस्त में एक जुलाई तक लागू हुई है तो अगस्त में पीछे आवेंगे ये। बाकी क्या प्रोसेस रहेगा अभी कुछ नहीं बेरा भाई इसका कि ऑटोमेटिक चलाओगे क्या कोई आवेदन करना पड़ेगा। कोई भी इंफॉर्मेशन आओगी तो भाई आप तक बता दी जाओगी। वीडियो ने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दियो, चैनल पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लियो लाल सा बटन दबा के। अरे भाई मिला अगली वीडियो में, तब तक सारे भाइयों ने राम राम।